9 लोग हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं, यह नरेंद्र मोदी को वहाँ पर बैठा रखा है, यह हिंदुस्तान नहीं चलाता नरेंद्र मोदी के पास 9 लोग बैठे हैं, आपके प्रधान मंत्री को इन चीजों के बारे में समझनी है उनको नहीं मालुम कि बजट कैसे बनता है, पैसा कहां कैसे जाता है, उनको बाशन देना जानते, वो बाशन देना जानते इसलिए उनको बठाया गया है बठाया किसने अधानी ने अंबानी ने इन लोगों ने जितना चिलाना चाहते हो चिलालो जितना आप कहना चाहते हो अगनिवीर नहीं होगा चिलालो कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला आप में धम नहीं है अगनिवीर होगा अगनिवीर होगा क क्यों कि आदानी चाहता है इसलिए अगनीवीर होगा मोधी चाहता है इसलिए अगनीवीर होगा कैसे ओपका गविल तॉम जोए होगा हूं को में उलोग सबसे हो हिंदुस्तान का जो बबर शेर है जो इस देश को चलाता है जो इस देश को आगे ले जाता है वो सो गया है डर गया है होगा कैसे नहीं होगा अदानी ने डिसाइड किया होगा होगा नरेंद्र मोदी ने डिसाइड किया होगा होगा नबे यूरोक्राइश ने डिसाइड किया है होगा होगा दम नहीं है तुम में से दी 1,000 पर सेंट की बागीदारी छे रुपरे ुपैर Haut ये दिकलो सोरुपहए गए न अगर सो उपशन में खर्च होए अच्छी तरे देखो इसको यह तुम्हारी बागी दारी शें रुपै डस पैसे की बागीदारि इस तुम लोगों की राम मंदिर का आपने इनागरेशन देखा देखा सबने देखा मुझे बताओ उसमें आपको अधानी देखा देखा उसका चेहरा देखा अमबानी का चेहरा देखा अमिता बच्चन का देखा अश्वर राय का देखा खोली का देखा किसी किसान का देखा किसी किसी पिचले का आपने मंदिर में चेरा देखा जब मैंने जाती जनगर्ना की बात की गिंती की बात की नरेंद्र मोदी जी स्केज पर जाते हैं भाशन देते हैं ऐसे कहते हैं बाईयों और बेहनों देश में सिरफ दो जात हैं एक गरीब है और एक अमीर है देश में जात नह गए जब पैसे का सवाल आया तो नरेंद्र मोधी OPC शब्द भूल गए पिछड़ा शब्द भूल गए कहते हैं दो ही जाते हैं नोट बंदी की यह जो सब दुकान डारें को बरबाद कर दिया किसानों को मार दिया तब OPC थे जी AST लाए पिछड़ों को मार दिया तब OPC थे 14 लाग करोर रुपए उन्होंने अधानी जैसे लोगों का कर्जा माफ किया तब OPC थे मान लो यहां पर लोगों ने मन बना लिया इसकी जैव कार पहला काम क्या करेंगे पहला काम केंगे वो रिशब उदर देख उदर देख वो देख पाकिस्तान उदर देख ओई इदर देख वो देख अमिता बच्चन उदर देखो वो देख अश्वरिया राए उदर देख एक क्रिकेट पहला काम यह है फिर उपर रिश्राप सिंग उदर देखेगा उदर देखो यह पीचर दे बंदा आएगा जेव काट लेगा ठीक है इसका नाम अदानी वो जो यह कर रहा है उसका नाम मोधी और तीसरा यहां पर एक बंदा खड़ा रहेगा भया मुझे डंडा देखेग और तीसरा यहां पर एक पीछे होगा एक पीचे होगा tubing वो जैसे तीसरा यहां पर डंडा लिये खड़ा होगा ऐसे ऐसे डंड़ा लिये खड़ा हो गांगर किसी ने उल्टी सीली बात की तो डंडा अमिछा एटी Bali, income tax, police यह सब आप देख रहे हैं देश की आवाज देश में बीजेपी और आरेसस नफरत और हिंसा पहला रही है एक धर्म को दूसरे धर्म से लडाती है एक जात को दूसरे जात से लडाती है और हिंसा देश में फैलाती है चार हजार किलोमेटर में मैंने हजारों युवाओं से, किसानों से छोटे वियापारियों से बात की साथ घंटे हम चलते थे पंद्रा मिनट शाम को ऐसा भाशन होता था और लोगों ने मुझे सिर्फ दो तीन बात बोली सबसे पहले हर प्रदेश में बेरोजगारी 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 जहां भी आप देखो बेरोजगारी दिखेगी युवाउ से बात करो कहते हैं राहूल जी पांच-छे लाक रुपए दस लाक रुपए हमने प्राइवेट युनिवर्सिटी और कॉलेजिस को दिया है हमने सोचा था मैं यह जंडा था है हमने सोचा था कि यह जो हमने पांच-छे लाक रुपए प्राइवेट कॉलेज और युनिवर्सिटी में डाला इससे हमें डिग्री मिलेगी और डिग्री से हमें रोजगार मिलेगा हमने रोजगार पाने के लिए ये शिक्षा ली है ये कॉलेज की डिगरी मेडिकल डिगरी लीकल डिगरी ये हमने ऐसे नहीं ली हमने ये रोजगार पाने के लिए ली है और पांच छे लाग दस लाग ख़श करने के बाद हमें पता लगता है कि प्राइवेट कॉलेज और यूनिवर्सिटी वालों ने हमारा पैसा ले लिया एक कागज हमें पकड़ा दिया और हिंदुस्तान में उस कागज का कोई मतलब नहीं है क्योंकि उस कागज से हमें रोजगार तो नहीं मिलता दूसरों ने कहा राहुल जी हम पढ़ते हैं और फिर एक्जाम के दिन एक्जाम के दिन पेपर लीक हो जाते हैं और युवाओं के मॉबाइल फोन पे मॉबाइल फोन पे हमें दिखते हैं मॉबाइल पे हमें दिखते हैं मतलब हमने 6-7 लाक रुपे डाले हमने मेहनत की और किसी चौर ने पेपर चुरा के सेंट पर सेंट मार्क ले लिए जब भी मेरे पास यह आते थे यह वह आते थे कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर हर प्रदेश में मैं उनसे पूछता था भईया एक बात बताओ पूछना नहीं चाहिए मगर मैं पूछता था भईया मुझे बात बताओ तुमारी जात क्या है और 90% लोग कोई मुझे कह में पिछडा हूँ कोई मुझे कह में धलित हूँ कोई में कह में आदिवासी हूँ और जब जनरल कास वाला मेरे पास आता था मैं पूछता था भईया तुमारे माता पिता अमीर है या गरीब वो कहता था गरीब है तो फिर मैंने पता लगाया मैंने कहा यहां पे यात्रा में मुझे पिछड़े लोग दलित लोग आदिवासी गरीब जनरल कास के लोग मिल रहे हैं मैंने पता लगाया कि भईया यह देश में हैं कितने यह देश में 10 परसेंट 20 परसेंट 30 परसेंट 40 परसेंट 50 परसेंट यहे कितने सड़क पर तो मुझे यही दिख रहे हैं और कोई दिखी नहीं रहा पता लगाया सरकार कहती है हमें नहीं मालूँ मैंने कहा आप को कैसे नहीं मालूँ सरकार केती हमें नहीं मालू मैंने पूछा पिछड़े कितने हैं हिंदुस्तान में हमें नहीं मालू दलित कितने हैं हिंदुस्तान में हमें नहीं मालू आदिवासी कितने हैं हमें नहीं मालू जेनरल कास के गरीब कितने हमें नहीं मालू 90 लोग हिंदुस्तान की सरकार को चलाते है ये नरेंद्र मोदी को वहाँ पे बैठा रखा है ये हिंदुस्तान नहीं चलाता नरेंद्र मोदी के पास 90 लोग बैठे है समझे बजट बढ़ता है तो ये 90 लोग डिसाइड करते हैं कहां पैसा जाएगा कि बजट कैसे बनता है पैसा कहां कैसे जाता है उनको भाष्चन देना जानते वो भाष्चन देना जानते वो नफरत फैला ना जानते हैं भाष्चन देना चाहते हैं इसलिए उनको वहाँ बठाया गया है बठाया किसने अधानी ने अम्बानी ने इन लोगों ने ठीक है? अब सुनिए 90 लोगों में से आपके बजेट का एक-एक रुपिया एक-एक रुपिया ये 90 लोग बाढ़ते हैं डिपेंस में कितना जाएगा? अगनी भी और योजना होगी या नहीं होगी? नहीं नहीं बहिया बोलो जितना बोलना आपको नहीं होगी कुछ फर्थ नहीं पड़ता कुछ फर्थ नहीं पड़ता आप में कुछ दम नहीं है आप में कुछ दम नहीं है बोलो जितना बोलना है कुछ नहीं होगा अरे भाई सुन लो समझ लो समझ लो समझ लो आपके दिमाग में बात बैठ नहीं रही है आप जितना चिलाना चाहते हो चिला लो जितना आप कहना चाहते हो अगनीवीर नहीं होगा चिला लो कुछ फरक नहीं पड़ने वाला आप में दम नहीं है आप में दम नहीं है अगनीवीर होगा क्यों? क्योंकि आदानी चाहता इसलिए अगनीवीर होगा मोधी चाहता इसलिए अगनीवीर होगा कैसे दमनी है आप में कैसे नहीं होने देखो हो रहा है आप चिलाते हो और कुछ नहीं करते ही दमनी है आप में 70% में दमनी है सुला रख मैं बताऊंगा आपको रास्ता मैं रास्ता बताऊंगा मगर दम नहीं है तुम लोगों में तुम लोग सोय हुए लोगों मैं खुलके तुम्हारे सामने बोल रहा हूँ तुम लोग सो गए हो 75% हिंदुस्तान का जो बपर शेर है जो इस देश को चलाता है जो इस देश को अगे ले जाता है वो सो गया है डर गया है यह देश की सच्चाई है आप कहो जितना कहना है अगनी वीर नहीं होगा अगनी वीर नहीं होगा नहीं होगा 73% में दम नहीं है होगा कैसे नहीं होगा अदानी ने डिसाइड किया होगा होगा नरेंद्र मोधी ने डिसाइड किया होगा होगा नबे ब्यूरोक्राइस ने डिसाइड किया है होगा होगा दम नहीं तुम में अब सुनो अब सुनो नबे लोगों में से आर्मी में कितना पैसा जाता है वो डिसाइड करते हैं स्वास में कितना जाएगा वो डिसाइड करते हैं किसान बिल वो डिसाइड करते हैं नबे में से आपका कितना नबे में से दलेत आदिवासी पिचलों की कितनी भागीदारी मुझे बताओ नबे में से तीन ओबिसी तीन दलेत एक आदिवासी नबे में से साथ आपके और सुनो पता कहां बैठें बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री में नहीं बैठें डिफेंस मिनिस्ट्री में नहीं बैठें फाइनांस मिनिस्ट्री में नहीं बैठें कहां बैठें छोटे से कमने में ब जादा भक्वास मत करो नहीं तो तुम्हारा ACR उडा दिया जाएगा ACR समझते हो नहीं समझते Annual Confidential Report जिससे पिछडे ब्यूरोक्राइट की दलिद ब्यूरोक्राइट की आदिवासी ब्यूरोक्राइट की रोज हतिया होती है ACR नाम समझ लो अगर हिंदुस्तायन की सरकार 100 रुपे खर्च करती है आप जानते हो आपकी कितनी भागीदारी है से 73% जानते हो 100 में से 73% की भागीदारी 6 रुपे 10 पैसे 100 रुपे का नोट देओ मुझे 100 रुपे का नोट देओ मुझे मैं ठीक सा समझाओंगा आज आपको तो समझोगे 100 रुपे का नोट दो यह रहा 100 रुपे का अब 6 पैसे की कोई चीज दो मुझे 6 रुपे की चीज दो मुझे कोई 6 रुपे, 6 रुपे निकलो जेब से ये लो, ये देओ, 6 रुपे, ये लो ये लो ये लो ये ये देखो ये बज़ेट में से सो रुपे गए ना अगर सो रुपे बज़ेट में खर्च हुए ये है ये है ये है आपका ये लो देखो अच्छी तरह देखो अच्छी तरह देखो इसको ये है तुम्हारी भागिदारी ये कम है इसको तुम्हें उठा के फेक देना चाहिए छे रुपे दस पैसे की भागिदारी है तुम लोगों की अन्याए है ये हर रोज तुम्हारे साथ अन्याए हो रहा है ये लो सो रुपे अच्छा अब सुनो अब सुनो राम बंदिर का आपने इनागरेशन देखा देखा सबने देखा मुझे बताओ उसमें आपको अधानी देखा देखा उसका चेरा देखा अमबानी का चेरा देखा अमिताब बच्चन का देखा अश्वर राय का देखा खोली का देखा किसी किसान का देखा किसी मज़़ूर का देखा किसी गरीब का देखा हिंदुस्तान की राष्टपती हिंदुस्तान की राष्टपती आदिवासी है हिंदुस्तान की राष्टपती आदिवासी है उसका आपने राम मंदिन में चेहरा देखा किसी दलित का आपने मंदिर में चेरा देखा किसी पिछड़े का आपने मंदिर में चेरा देखा तो फिर अब मैं आपको बताता हूँ आपने नरेंद्रमोधी का चेरा देखा आप कोगे नरेंद्रमोधी पिछड़े वरकादमी है और मैं आपको बताता हूँ नरेंद्र मोदी जब पैदा हुए गुजरात में वो जेनरल कास्ट के आदमी थे गुजरात में 2000 में उनकी जात गाची जात को OPC में डाला गया था नरेंद्र मोदी OPC नहीं है नरेंद्र मोदी जेनरल कास्ट के है और नरेंद्र मोधी जेनरल कास के गरीब लोगों की भी देख्बाल नहीं करते तो यह मैं आपसे कहना चाहता था मैं आपसे सिर्म यह कह रहा हूँ आप अगर नहीं चगोगे अगर आप अपना हक नहीं लोगे भू के मर जाओगे आपके यो बच्चे हैं न मैंने देखा बारण नसी में रात को मैंने देखा शराब पिए सड़क पे लेटे हुए थे शराब पिए सड़क पे लेटे हुए थे डिप्रेशन में हैं जानते हैं कि यह कुछ नहीं होने वाला यहां पर अब सुनो अब बात समझो रास्ता आपने मुझे से पूछा मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले एक ही सवाल आपको अपने आपसे पूछना है ठीक है? सवाल क्या बताओ? मुझे आज जब आप सुबह उटोगे चाहे आप किसान हो मजदूर हो बेरोजगार हो आपको अपने आपसे एक सवाल पूछना है और इस बात को आप गहरी तरीके से समझेए गराई से समझेए आपको सुबह उटके कहना है ये जो सोने की चिडिया है जिसको हम भारत माता कहते है पूरी दुनिया में इसको सोने की चिडिया कह जाता है इस सोने की चिडिया में से मुझे आज कितना सोना मिला वह यही सवाल है आप सुबह उठो आप किसान हो आप कहो कि मैंने भारत माता के लिए आज अपना कुन पसीना दिया मेरी माता ने आज मुझे कितना पैसा दिया यही सवाल है और कुछ सवाल नहीं है अब समझाता हूँ आपको सबसे पहला काम गिंती का काम है सबसे पहले देश को बताना है गलित पिछडे आदिवासी इस देश में कितने है उसका तरीका जाती जन गरना है अब उसके बाद मैं आपको रास्ता बता रहा हूँ मैं करांतिकारी बात कर रहा हूँ स्टेज पे ये आपको हिंदुस्तान के टेलिविजिन पे नहीं दिखेगी क्योंकि टेलिविजिन अदानी का है पहला कदब होगा जाती जन गरना उसमें जेनरल कास्त के कितने गरीब है बैकवर्ड कितने है गलित कितने है, आदिवासी कितने है उसके बाद जाती जंगर्ना के साथ Economic आर्थिक सर्वे उसके बाद पता लगेगा कि पिछडों के पास इस देश का इतना धन है गरीब जेनरल कास के पास इस देश का इतना धन है अमीर जेनरल कास के पास अरब पतियों के पास इतना धन है पिच्डों के पास दलितों के पास आदिवासियों के पास इतना धन है और जिस दिन वो ऐसे उपर लिख दिया जाएगा उस दिन सारे के सारे बबरशेट जग जाएंगे ये रास्ता है अब जब मैंने जाती चंगर्ना की बात की गिंती की बात की नरेंद्र मोधी जी स्टेज पर जाते हैं भाशन देते हैं ऐसे कहते हैं भाईयों और बहनों भाईयों और बहनों देश में सिरफ दो जात हैं एक गरीब है और एक अमीर है देश में जात नहीं है अरे भाई अगर जात नहीं है तो तुम OPC कैसे बन गए जब जाती जन्गर्ना का समय आया तो नरेंद्र मोदी OPC शब्द को भूल गए जब पैसे का सवाल आया तो नरेंद्र मोदी OPC शब्द भूल गए पिछड़ा शब्द भूल गए कहते हैं दो ही जाते नोट बंदी की यह जो सब दुकान नारें को बरबाद कर दिया किसानों को मार दिया तब OPC थे GST लाए पिछड़ों को मार दिया तब OPC थे 14 लाग करोर रुपए उन्होंने अधानी जैसे लोगों का कर्जा माफ किया तब OPC थे मैंने जाती चंगरना की बात की सोने की चिडिया की बात की धन को बातने की बात की तो सिर्फ दो जात है नरेंद मोदियों भी सिन्ही है आप भी बात समझे और मैं आपको बता रहा हूँ ये मीडिया वाले कुछ भी कर ले कोई भी कुछ कर ले इस तुफान को नहीं रोका जा सकता ये आज नहीं तो कल 70% जग जाएगा वो आस्ते आस्ते जगेगा जब वो जगेगा जब उसको सची चोरी समझाएगी तब इस देश में करांती शुरू हो जाएगी तुफान आ जाएगा आकरी बात आपसे कहना जाता हूँ आपका नाम क्या है रिशब क्या रिशब सिंग उपर आओ आओ रिशब सिंग को उपर लाओ अब मैं आपको हिंदुस्तान की राजनेती ये पूरा पूरा ड्रामा जो चल रहा है एक मिनट में समझाने जा रहा हूँ ये है रिशब सिंग अच्छे तरह देखो इसको ठीक है अब मान लो मैं रिशब सिंग हम सब रिशब सिंग का जेव काटन जाते हैं मान लो ये ये तू सिक्रेटी वाले हैं मान लो यहाँ पे लोगों ने मन बना लिया इसकी जेव काटनी है पहला काम क्या करेंगे पहला काम केंगे ओर रिशब उदर देख उदर देख वो देख पाकिस्तान उदर देख ओए इदर देख वो देख हमिता बच्चन उदर देखो वो देख अश्वरिया राय ओए उदर देख वो देख क्रिकेट पहला काम ये फिर रिशाप सिंग उदर देखेगा उदर देखो ये पीचर दे बंदा आएगा जेव काट लेगा ठीक है इसका नाम अदानी वो जो ये कर रहा है उसका नाम मोदी और तीसरा यहां पर एक बंदा खड़ा रहेगा भया एक मुझे एक डंदा देना देना जरा हाँ ये देव डंदा देव और तीसरा यहां पर एक पीचे होगा एक पीचे होगा वो अधानी एक मोदी कहँगा इधर उदर देखो और ये तीसरा यहां पर डंदा लिए खड़ा होगा ऐसे ऐसे डंदा लिए खड़ा होगा अगर किसी ने उल्टी सीदी बात की तो डंदा सब मैं काशी मंदर गया बात समझे आप मैं काशी मंदर गया मैं शिभ को मानता हूँ मैं काशी मंदर गया वहाँ पे पुलीस वालों ने क्या किया सारे मोबाइल फोन अटा दिये सारे मॉबाइल फोन अटा दिये एक मॉबाइल फोन अंदर नहीं आने दिया क्यों? क्योंकि वो नहीं चाहते कि रावल गांदी की शिव मंदिर के अंदर फोटो दिख जाए उसके बाद वारा नसी में सारा गाज सारा सेल फोन का जो नेटवर्क चैंदा उसको डाउन कर दिया लोग मतलब वीडियो ले रहे है वो वीडियो ना फिलाए आप देख ले ना ये जो मैंने भाश्रा दिया ना मीडिया पे नी दिखेगा है दिख नी सकता ये सोशल मीडिया में पेला ओआओ सोशल मीडिया में देखेगा, मीडिया में नहीं देखा, अच्छा सोशल मीडिया को भी वो अमरीका से कंट्रोल कर रखा है, तो ये मैं आज आपसे कहने आया था, मेरा काम, तीहतर परसेंट को हिंदुस्तान की सोने की चिडिया का धन दिल्वाने का हैं, धन्यवाद, और धन्यवाद रिश्वजी, नमस्कार, जैहिन, भाराट जोडो, जोड़ से, भाराट जोडो, भाराट जोडो, नफरत के बाजार में मुहपत की दिकान खोलो, देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नभूले और बेल का बटन जरूर दबाएं